नमस्कार दोस्तों, आज के वीडियो में हम बात करेंगे ऐसे कौन से 10 काम हैं जो हमें कर लेने चाहिए मार्च की gst रिटर्न भरने से पहले। जी हाँ, मार्च की GSTR 3B भरने से पहले आपको कौन-कौन से 10 काम करने हैं। दोस्तों वीडियो पे आगे बढ़ने से पहले मैं आप सबको एक ट्वीट दिखाना चाहूँगा जो मुझे पर्सनली फील होता है। अभी की सिचुएशन को देखते हुए दोस्तों, जितने भी रजिस्टर्ड व्यापारी हैं, सीए, कर सलाहकार, शायद हम सबको जिंदा रहने के लिए सांस की ज़रूरत नहीं है दोस्तों, gst रिटर्न भरना शायद ज़रूरी है। अगर आप इस बात से सहमत हैं तो इस ट्वीट को ज़्यादा से ज़्यादा आप रिट्वीट करिए। इसकी लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन में शेयर कर दूंगा दोस्तों, जिससे गवर्नमेंट को लगे कि वाकई में सिचुएशन कितनी इंपॉर्टेंट हो चुकी है। अब बढ़ते हैं हमारे वीडियो की तरफ, जो आज का मेन मोटो है। तो दोस्तों 3B भरते समय सबसे पहले आपको क्या ध्यान रखना है, पहली ही चीज़ टाइमलाइन। हम सबको पता है 3B की जो टाइमलाइन है वो 20 अप्रैल है, 22 अप्रैल है या फिर 24 अप्रैल भी है इस किसी किसी केसेस में। तो ड्यू डेट्स I believe आप सबको पता होगी। ड्यू डेट्स इंपॉर्टेंट इसलिए होती है ताकि आपके ऊपर कोई लेट फीस या किसी भी प्रकार की पेनल्टी ना लगे। तो आपको ध्यान रखना है, ये ड्यू डेट्स आपके सामने हैं, ऑलरेडी पुराने वीडियोज में आपको एग्जैक्ट ड्यू डेट पता चल जाएगी। दूसरी जो इंपॉर्टेंट चीज़ आती है दोस्तों, जो आपको ध्यान रखना है, बुक्स वर्सेस 2A। जी हाँ, जो आपने 2A में आपका आईटीसी रिफ्लेक्ट हो रहा है, आपको उसको बुक्स से रिकंसाइल करना है। उसके बाद आपको GSTR 3B file करनी है। अगर कोई डिफरेंस आ रहा है between ITC in books and ITC reflected in GSTR 2A, then effect of such difference may be taken in March 2021 return. तो अगर बुक्स में 2A में कोई डिफरेंस आ रहा है दोस्तों, तो उसका इंपैक्ट आप मार्च 2021 की रिटर्न में ले सकते हो। अब उसका डिफरेंस कैसे लेना है, क्या पॉजिटिव होगा नेगेटिव होगा, अगर ऐसा किसी भी प्रकार का कन्फ्यूजन है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में शेयर कर सकते हैं, या वीडियो में आगे इसके ऊपर भी डिस्कशन है, आप वीडियो एंड तक देखिएगा दोस्तों, आपको सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे। दूसरा, वीडियो पे आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे एक बात और रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन पे क्लिक करना बिल्कुल ना भूलें दोस्तों। इसके बाद आते हैं दोस्तों थर्ड 3 नंबर पे जो है रूल 36 सब रूल 4, जो भी 2A की बात करी थी, यहाँ पे इसका लिंक होगा। हम सबको पता है रूल 36 सब रूल 4 बोलता है 5% से ज़्यादा आईटीसी हम नहीं ले सकते हैं। तो if on cumulative basis ITC as per rule 36 sub rule 4, if ITC exceed 5% then it may be adjusted in March 2000 return. तो आपने जो ऊपर टू, अ, सेकंड नंबर के स्टेप में देखा था, 2A में जो रिकंसाइल किया था, बुक्स से डिफरेंस निकाला था, अगर 5% से ज़्यादा एक्सीड है डिफरेंस जो आ रहा है तो आप उसको रूल 36(4 के मुताबिक मार्च की रिटर्न में आप उसको एडजस्ट कर सकते हैं फ्रेंड्स। ये थे 3 इंपॉर्टेंट पहलू। अब हम चलते हैं दोस्तों चौथे नंबर पे। क्या बोलता है चौथे नंबर का पहलू? ये चौथे नंबर का पहलू बोलता है रूल नंबर 42 एंड 43, जो बात करता है टैक्सेबल और एग्जेम्प्ट सप्लाई के बारे में। तो रूल 42 और रूल 43 का भी आपको देखना है कि उसके अकॉर्डिंगली क्या टैक्सेबल और एग्जेम्प्ट सप्लाई आपकी दोनों थी बिजनेस पर्पज़ के लिए, पर्सनल पर्पज़ के लिए कुछ यूज़ किया आपने, तो अकॉर्डिंगली उसका आईटीसी आपको मार्च के रिटर्न में एडजस्ट करना है अगर अभी तक ऑलरेडी नहीं किया है तो। अब बढ़ते हैं हम रूल नंबर, अब हम बढ़ते हैं हमारी स्टेप फाइव पे कि आपको डिफरेंस निकालना है G S T R three B, G S T R one और बुक्स। जी हाँ, books G S T R three B, G S T R one का जनवरी अप्रैल से लेकर फरवरी तक रिकन्सिलेशन करो और अगर कोई डिफरेंस आता है उस डिफरेंस को आप मार्च 2021 की रिटर्न में दिखाएं। दोस्तों बढ़ते हैं नेक्स्ट की तरफ। नेक्स्ट है हमारा क्यूआरएमपी स्कीम से रिलेटेड। अगर आप क्यूआरएमपी में हो, those who have opted for the QRMP scheme या फिर जिसको जबरदस्ती लाया गया है बाय डिफॉल्ट सिस्टम के द्वारा, should file a return for the quarter of March after considering January and February month adjustment. तो आप जब मार्च के रिटर्न भरने जा रहे हो आपकी थ्री बी, तो ध्यान रखिएगा जनवरी और फरवरी में आपने क्या एडजस्टमेंट किए हैं और पिछले नौ महीने के भी अभी तक जो आप अपन ने पांच स्टेप देखी और आगे जो स्टेप्स देखने वाले हैं उनका आपको ध्यान रखना है। उसके बाद आता है सेवन्थ नंबर पे the best option to correct mistake of purchase and sale for financial बीस इक्कीस मार्च दो हज़ार इक्कीस। हम सबको पता है अगर हमने सेल परचेज दिखाते टाइम अप्रैल से लेके फरवरी तक की रिटर्न में कुछ डिफरेंसेस कर दिए हैं तो मार्च का हमारे पास बचता है। अदरवाइज अगर आप ऐसा नहीं करोगे तो gst और इनकम टैक्स में डिफरेंस की वजह से आपको नियर फ्यूचर में मुश्किलों का सामना करना पड़ सकता है। अब बात आती है अदर इनकम की, जो काफ़ी लोग छोड़ देते हैं। जी हाँ, काफ़ी लोग छोड़ देते हैं। अगर आपको किसी और प्रकार की इनकम हो रही है आपके बिजनेस के अलावा, हो सकता है आपको कोई कमीशन इनकम हो गई हो, हो सकता है आपको कोई इंटरेस्ट इनकम हो गई हो, हो सकता है आपको कोई रेंट की इनकम हो गई हो, कमर्शियल स्पेस के रेंट की इनकम हो गई हो, तो ऐसी कोई भी इनकम है तो आपको एक्सपर्ट से राय लेनी है कि क्या ये gst के दायरे में आती है या नहीं आती है। ऑल्दो अगर ऐसी इनकम है तो आपको जब इनकम हो उससे पहले ही राय ले लेनी चाहिए कि ऐसी इनकम आप अगर कमाने जा रहे हो तो उस पर gst का क्या इंपैक्ट रहने वाला है। बट अभी तक आपने नहीं ली है, आपको लगता है ऐसी कोई है आपके केस में, तो आप एक्सपर्ट से राय लीजिए और देखिए क्या उस पर gst एप्लीकेबल हो रहा है या नहीं हो रहा, अकॉर्डिंगली आपको स्टेप लेनी है। नेक्स्ट है हमारी फिक्स एसेट्स। बहुत बार क्या होता है, हम फिक्स एसेट्स जब खरीदते हैं तो उस पर हम gst का इनपुट लेना भूल जाते हैं और पूरे साल भर के पे अपन gst का इनपुट नहीं लेने से उसको भी कॉस्ट में कंसिडर कर लेते हैं, उसका डेप्रिसिएशन ले लेते हैं। तो आपको ये सब देखना है कि अगर आपने कोई मूवेबल इमूवेबल प्रॉपर्टी खरीदी है, अगर उस पर gst का इनपुट आपको मिल सकता है तो उसका आप इनपुट एलिजिबल है इनपुट लेने के लिए, तो आप उसका इनपुट अगर आपने अप्रैल से लेकर फेब तक आप चेक करिए, अगर नहीं लिया आपने उसका इनपुट तो प्लीज़ मार्च के रिटर्न में आप उसका इनपुट लीजिए। अगर एलिजिबल नहीं है तो डेफिनेटली आप डेप्रिसिएशन क्लेम कर सकते हो gst के पार्ट पे भी। तो ये थे नौ हमारे इंपॉर्टेंट एडजस्टमेंट दोस्तों।
इसके बाद दसवें नंबर का जो एडजस्टमेंट है वो भी अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा, डेटर क्रेडिटर रिको। जी हाँ, आप अपने जितने भी डेटर्स हैं, जितने भी क्रेडिटर्स हैं, उनसे रिकंसिलेशन स्टेटमेंट मंगाइए, लेजर स्टेटमेंट मंगाइए और रिकंसाइल कीजिए। उससे आपको बहुत सारी चीज़ें देखने को मिल सकती है। कोई डेबिट नोट होगा, क्रेडिट नोट हो, होगा जो आपके सामने वाले डेटर क्रेडिटर ने चढ़ा रखा होगा बट आपसे शायद मिस्टेक से रह गया होगा, कोई डिस्काउंट रिसीव होगा, कोई रेट डिफरेंस होगा, तो ऐसी कोई भी संभावना होगी डिफरेंसेस की, वो संभावना भी दूर हो जाएगी। इससे क्या होगा, आपके आगे फ्यूचर में डेटर क्रेडिटर से जो कॉन्फ्लिक्ट होंगे वो भी खत्म हो जाएंगे, क्योंकि हो सकता है सामने वाले ने कुछ डेबिट नोट क्रेडिट नोट अपने जी एस टी आर वन में दिखाया हो बट आपने अकॉर्डिंगली नहीं दिखाया हो, आपने अपनी बुक्स में रिकॉर्ड नहीं किया हो, तो आपके इनपुट पर डिफरेंस आ सकता है या सामने वाली पार्टी के इनपुट पर डिफरेंस आ सकता है। तो ऐसी काफ़ी चीज़ों का आपको ध्यान रखना है। इवन सेल में भी डिफरेंसेस हो सकते हैं। तो ये पॉइंट एक से लेकर दस तक मैं आपको वापस से स्नैपशॉट दिखा देता हूँ इनका, या आप वीडियो में रिवाइज करके भी देख सकते हो। पहला टाइमलाइन था दोस्तों आपके लिए, दूसरा था books versus two A, rule thirty six sub rule four, तो स्टेप टू और स्टेप थ्री को आप एक साथ पढ़ सकते हो। फिर rule forty two and forty three, books versus three B versus G S T R one, Q R M P वाले हैं तो उनको जैन फेब मार्च भी, जैन फेब की भी देखनी है, तो ये बेस्ट वे है मार्च में करेक्ट करने का, अदरवाइज तो इनकम टैक्स में भी आपको इश्यू आ, आ जाएंगे आगे। अदर इनकम कोई है तो आप उसको भी कंसिडर करिए। और उसके बाद अगर फिक्स असेट्स आपने खरीदी है तो उसका भी आपको ध्यान रखना पड़ेगा कि डेप्रिसिएशन क्लेम करना है gst के पोर्शन पे या इनपुट लेना है आपको। और दसवें नंबर का हमने देखा डेटर क्रेडिटर रिको, जो भी जो अपने आप में एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करने वाला है डेटर क्रेडिटर रिको। तो ये थे दोस्तों दस इंपॉर्टेंट काम जो आपको, ऑल दो वीडियो थोड़ा सा लेट बनाया है मैंने, एकदम से क्लिक हुआ, मुझे काफ़ी पहले बना बना देना चाहिए था, बट अभी भी जितने लोग देखेंगे जिसको फ़ायदा हो सके, और प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा आप इसको शेयर भी करें अपने ग्रुप्स में, जिससे मैक्सिमम लोगों को फ़ायदा मिले। और बात रही ड्यू डेट एक्सटेंशन से रिगार्डिंग, जैसे ही ड्यू डेट पे या एमनेस्टी स्कीम पे कुछ अपडेट आती है डेफिनेटली हम आपके साथ शेयर करेंगे। तब तक के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन पे क्लिक करना बिल्कुल भी ना भूलें। थैंक यू सो मच दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।